देखिए, इस बालक के कारण इज़राइल में बहुतों का पतन और उत्थान होगा। यह एक चिन्ह है जिसका विरोध किया जाएगा। इस प्रकार बहुत से हृदयों के विचार प्रकट होंगे और एक तलवार आपके हृदय को आर पार बेधेगी। संत लूकस का सुसमाचार, अध्याय दो, पद संख्या चौंतीस और पैंतीस। आज का शुभ संदेश, प्रभु ही हमारा ईश्वर है। प्रभु को अपना विधान सदा स्मरण रहता है। प्रभु ही हमारा ईश्वर है। प्रभु को अपना विधान सदा स्मरण रहता है। क्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम पवित्र परिवार का पर्व मनाते हैं, the feast of the holy family, जहां पे संत योसेफ, मां मरियम और प्रभु यीशु हैं। एक आदर्श परिवार। किस प्रकार आज के युग में हमें उस परिवार को एक आदर्श बनकर जीना है, उस पर मनन चिंतन करना है। उनका जीवन में दुख तकलीफ थे, खुशियां थे, परेशानियां थे। किस प्रकार संत योसेफ अपने दैनिक जीवन में कठिनाइयों से परिवार को संभालता था और मां मरियम किस प्रकार उनकी सेवा करती थी और अपने बच्चे बालक प्रभु यीशु का लालन पोषण करते थे। विश्वासियों, आज हम भी परिवार में रहते हैं, हमारे घर में बच्चे हैं, लेकिन क्या वो साधारणता, प्यार का माहौल, एक दूसरे को समझना, विश्वास करना, संबंध जीवन क्या आज देखने को मिलता है? या केवल हम उंगली उठाते हैं एक दूसरे के ऊपर? आज तीनों पाठ हम इसी के लिए बुलाते हैं, किस प्रकार हमें इस संसार में रहते हुए एक आदर्श जीवन जीना है, श्रद्धा रखना है। बच्चों से कहा गया है, माता-पिता का आदर सम्मान करो, उनको सुख मिलेगा। प्रवक्ता ग्रंथ कहते हैं प्रार्थना करो, अपमान मत करना।
ये सब अपने बच्चों से कहा गया है, सेवा में जीवन बिताओ। लेकिन आज हम देखते हैं अपने बूढ़े माता पिता को किस प्रकार हम ख्याल करते हैं, देखभाल करते हैं, उनको अनाथालय में डालते हैं, आश्रम में डालते हैं। विश्वासियों, पैसा हमारे पास है लेकिन दिल हमारे पास नहीं। पैसा हमारे पास है लेकिन दिल हमारे पास नहीं है, और हमारे पास समय नहीं है अपनों के लिए। परायों के लिए हमारे पास बहुत समय है, मौज मस्त करते हैं। कहा गया है पुराने जमाने में हम अपने बूढ़े माता पिता के पास बैठकर कहानियां सुनते थे, लेकिन आज हम अपने कहानियों को इंस्टाग्राम में डालते हैं। कितना अच्छी बात है, कहां से कहां बदल गया है। और हम गुरुजनों को आदर सम्मान करते थे पहले, उनको पैर छूते थे, उनसे ज्ञान पाते थे, लेकिन आज हम गूगल के पास जाके ज्ञान प्राप्त करते हैं। प्यारे भाई तथा बहनों, आज हम इस परिवार का दिन मनाते हैं। हमें यह ज्ञात करना है अपने आप को, माता पिता के सिवा इस संसार में हमें कोई प्यार उतना अच्छा नहीं कर सकता। इसलिए आई संत यो संत पौलुस कोलोसियों के लिखते हुए दूसरा पाठ में कहते हैं, हमें अनुकंपा, सहानुभूति, विनम्रता, कोमलता, सहनशीलता धारण करना है, एक दूसरे को प्यार करना है। माँ मरियम, संत योसेफ व प्रभु को आदर्श मानते हुए आइए अपने परिवार में बदलाव लाने के लिए कोशिश करें। और आज साल का अंत है, साल भर जो हमने कार्य किया है प्रभु को धन्यवाद देते हुए, और ये गलतियां किया है, चूक गए हैं, हम प्रभु से कृपा मांगे, क्षमा मांगे, दया मांगे और प्रार्थना करें। हम एक आदर्श पारिवारिक जीवन आने वाले 2024 में शुरू करेंगे, क्योंकि हम उस प्रभु का अनुसरण करने वाले भक्त हैं। आमीन।